Spray machine का प्रॉब्लम है कि चार्ज पर लगा रहा हूँ तो चार्ज दिखा रही है कि चार्ज हो रही है, लेकिन जब चार्ज से खोल रहा हूँ उसको, खोलने के बाद मशीन को स्टार्ट कर रहा हूँ तो दो या तीन मिनट से ज़्यादा नहीं चल रही है। यही इसका प्रॉब्लम है। तो ये देखिए, मैं फिर से एक बार चार्ज पे लगा के दिखा रहा हूँ कि चार्ज हो रही है, मगर स्टोर नहीं हो रही चार्ज। चलो इसको खोल के देखते हैं कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है, कहाँ से प्रॉब्लम है। ये बैटरी का प्रॉब्लम हो सकती है। चलो इस बैटरी को खोल के देखते हैं कि इसका अंदर जो एसिड है बैटरी का, ये तो लीड एसिड बैटरी है। इस बैटरी के अंदर चेक करूँगा कि इसका बैटरी सूख गया या एसिड है। सूख गई तो ये बैटरी के अंदर फिर से मैं एसिड डालूँगी। देखिए, ये देखिए, इसका जो बैटरी के सेल है पूरा सूख गया है। ये देखिए, इसका ऊपर जो कवर है वो भी सूख गया है। चलो इस इस बोतल के अंदर एसिड है बैटरी का, मैं इस एसिड को डाल लेता हूँ बैटरी के अंदर। मैं इस बोतल पर ले के आया था एसिड को। देखिए किस तरह से मैं इस बैटरी के अंदर एसिड डाल रहा हूँ। इसी तरह से आप भी करो, कम बन जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। जो ज़्यादा एसिड गिर गया उससे थोड़ा निकाल लूँगी। चलो जिस तरह से खोला था उसी तरह से फिर से लगा दो। थोड़ा सा फेविक्विक लगा रहा हूँ इसको अच्छी तरह से चिपकने के लिए। इसको अच्छी तरह से चिपकने के लिए मैं फेविक्विक डाल दिया। चलो अब इस बैटरी का कनेक्शन को जोड़ लेता हूँ। जो पॉजिटिव है उस पर पॉजिटिव को देना और जो नेगेटिव है उसको नेगेटिव में देना। ब्लैक पर ब्लैक कलर का जो वायर है वो नेगेटिव है और रेड कलर का जो वायर है वो पॉजिटिव है।
अगर गलत वर्ड लगा दिया तो ये जो चार्जिंग का सेक्टर है वो डैमेज हो सकती है। चलो अब बैटरी को जोड़ लेते हैं। ये देखिए, रेड को, रेड वायर को मैं पॉजिटिव पे दे रहा हूँ बैटरी का, और ब्लैक को माइनस पर, नेगेटिव पर। इस बैटरी पर एसिड डालने पर अब ये बहुत बढ़िया चार्ज सप्लाई देगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। अब फिटिंग हो गया। इसके बाद एक घंटे के लिए मैं इसको चार्ज पर लगा कर छोड़ दूँगी। बाद में चेक करूँगी कि ये किस तरह से काम कर रही है। चलो एक घंटे के बाद आती है। ये बैटरी चार्ज हो गया। इसके अंदर पानी डाल के दिखा दूँगी कि किस तरह से ये प्रेशर दे रही है। चलो स्टार्ट कर लेता हूँ। ये देखिए, बहुत बढ़िया प्रेशर दे रही है। अब ये बैटरी ठीक हो गया, ठीक ठाक ही चलेगा और कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो आप लोग भी इस बैटरी का अगर एसिड सूख गया तो फिर से बैटरी को ज़िंदा करने के लिए एसिड डाल दो, ये बढ़िया काम करेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। मेरा चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर देना भाई। Thank you for watching this video. चलो अब इसको बंद कर लेते हैं, पानी भी ख़त्म हो गया।